बात अच्छी हो तो बात बन जाती है और बात खराब हो तो बात बिगड़ जाती है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Dialogue की, संवाद की, कि Dialogue को लेकर बुबेर्स का क्या आइडिया था कि किस तरह का Dialogue होना चाहिए और स्पेशली Teacher और Student के बीच में। तो आज के इस वीडियो में सबसे पहले हम जानेंगे बुबेर्स की लाइफ के बारे में, फिर हम बात करेंगे कि Teacher और Student के बीच में किस तरह का Dialogue होना चाहिए, किस तरह का संवाद होना चाहिए, इस बारे में बुबेर ने क्या बात कही, और लास्ट में हम जानेंगे कि बुबेर के अकॉर्डिंग एक टीचर्स का क्या रोल होना चाहिए, उसकी क्या भूमिका होना चाहिए। ठीक है, तो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम जानेंगे बुबेर की लाइफ के बारे में कि बुबेर का जन्म 8 फेब 1878 को वियना में हुआ और एक ज्यूस परंपरा में, एक ज्यूस ट्रेडिशन में वो उनका पालन पोषण हुआ। और स्टार्टिंग में बुबेर नीत्शे, कांट और जो अस्तित्ववादी दर्शन है, एग्जिस्टेंशियलिज्म है, इन विचारों से बहुत ज्यादा प्रभावित थे। इसके अलावा उनके जीवन पे जैनिज्म और हेजिदिज्म, यहूदीवाद और हसीदवाद, इनका बहुत ज्यादा प्रभाव उनके जीवन पे पड़ा। और इन दोनों में से भी अगर हम बात करें तो हेजिदिज्म, हसीदवाद, इनका प्रभाव उनकी लाइफ में काफी पड़ा। और अगर हम हेजिदिज्म की बात करते हैं तो इस परंपरा में जो बात की गई, ब्लिस की बात की गई, लव की बात की गई, ह्यूमन की बात की गई, गॉड की बात की गई, आनंद, प्रेम, मानव और भगवान, हसीदवाद की परंपरा में जो विचार थे, इनका जो प्रभाव बुबेर पे इतना पड़ा कि उनकी जो एजुकेशनल philosophy थी, उनकी जो लाइफ philosophy थी, उन उस पर भी इन चीजों का बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ा। ठीक है, और बुबेर को सबसे ज्यादा जो याद किया जाता है, उनकी जो बुक थी i and thou, इसके लिए उनको सबसे ज्यादा याद किया जाता है। Buber always emphasizes the importance of dialogue and human relation in education in his philosophy कि बुबेर ने हमेशा अपने दर्शन में शिक्षा में संवाद और मानवीय संबंधों के महत्व पर बल दिया है। ठीक है, तो इसलिए तो हम ये टॉपिक पढ़ रहे हैं कि Buber's idea of a dialogue, कि Dialogue को लेकर बुबेर्स का क्या आइडिया है, क्योंकि उन्होंने अपने जीवन में शिक्षा में किसको ज्यादा फोकस किया है, संवाद को, Dialogue को। अब हम देखते हैं Buber's idea of a dialogue between teacher and student. तो यहाँ पे टीचर्स का जो मतलब यहाँ पे हम लेते हैं आई से, और Student का मतलब किससे लेते हैं, दो से। ठीक है, कि शिक्षक और विद्यार्थी के बीच एक संवाद के लिए बुबेर का क्या विचार था।
तो सबसे पहले Buber's identify two types of relationship which are I and it and I and thou. कि बुबेर ने दो प्रकार के संबंधों की पहचान की, एक आई एंड इट एंड एक आई एंड दो। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हम देखते हैं कि दो तरह के जो संबंध अक्सर जो देखने को मिलते हैं। एक संबंध जो होता है कि आपस में रिलेशन बहुत अच्छे होते हैं, हम एक दूसरे की रिस्पेक्ट करते हैं, एक दूसरे का सम्मान करते हैं, एक दूसरे की बात मानते हैं, एक दूसरे की बात सुनते हैं। और एक तरह का रिलेशन दूसरा जो होता है वहां पे क्या होता है कि हम एक दूसरे को अपने मतलब के लिए यूज करते हैं, हम एक दूसरे की रिस्पेक्ट नहीं करते, हम एक दूसरे से बस अपना काम निकलवाना चाहते हैं। तो इसी तरह से बुबेर ने भी दो तरह के संबंधों की पहचान की, I it and I and thou. ठीक है, तो सबसे पहले आई इट रिलेशनशिप क्या है, यहाँ पे क्या है कि हम एक दूसरे को, जैसे इट जो यूज होता है आप सबको पता है कि थिंग्स के लिए यूज होता है, तो हम एक दूसरे को इस तरह की रिलेशनशिप में एक दूसरे को सिर्फ यूज किया जाता है, उनको कंट्रोल किया जाता है। ठीक है, यहाँ पे लव रिस्पेक्ट का कोई मतलब नहीं रहता। तो ये आई एंड इट रिलेशनशिप के बारे में बुबेर ने कहा, तो इस तरह की बात। और फिर सेकंड जो रिलेशनशिप है आई एंड दो, जहाँ पे इंसान एक दूसरे को इंसान समझता है, एक दूसरे को की रिस्पेक्ट करता है, उनकी बातों को एक्सेप्ट करता है, जहाँ पे सम्मान है, जहाँ पे प्यार है। तो इस तरह से दो तरह के रिलेशनशिप की बात की, I and it and I and thou. ठीक है, तो ये दोनों आपको समझ में आ गए होंगे कि आई एंड इट, ठीक है, यहाँ पे एक दूसरे को यूज किया जा रहा है, एक दूसरे को कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है, यहाँ पे प्यार नहीं है, यहाँ पे रिस्पेक्ट नहीं है। लेकिन आई एंड दो में क्या है, यहाँ पे प्यार है, यहाँ पे रिस्पेक्ट है, यहाँ पे हम एक दूसरे का सम्मान कर रहे हैं, एक दूसरे की बातों को सुन रहे हैं। ठीक है, तो फिर इन दो तरह के रिलेशन की बात करते हुए बुबेर ने क्या कहा, तो बुबेर ने कहा कि जो आई एंड दो का जो संवाद है, जो रिलेशनशिप है, सबसे अच्छा बताया। ठीक है, और उनका मानना था कि टीचर और स्टूडेंट में भी इस तरह का रिलेशनशिप होना चाहिए, जहां पे टीचर स्टूडेंट एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें, एक दूसरे से ज्यादा से ज्यादा बात करें, एक दूसरे का सम्मान करें, दिल में दोनों के एक दूसरे के लिए प्यार हो, एक दूसरे की समस्याओं को समझें, उसका किस तरह से निवारण किया जा सकता है इसके बारे में बात करें। तो एक टीचर स्टूडेंट के बीच में जितनी ज्यादा बात होगी उतना आ, मतलब हम कह सकते हैं कि एजुकेशन को और बेहतर बनाया जा सकता है। So in education the teacher must see the learner as thou, कि एजुकेशन में टीचर को क्या, लर्नर को क्या समझना चाहिए, दो। यहाँ तो यहाँ पे टीचर का रोल क्या है, आई का, और जो लर्नर है वो क्या है, दो का। ठीक है, so the teacher must see the learner as an individual for whom he is in this profession as a teacher. कि टीचर जब भी अपने क्लास में जाए, बच्चों को देखे तो उसको क्या सोचना चाहिए, उसको सोचना चाहिए कि भाई इन्हीं के लिए तो मैं यहाँ पे आया हूँ, इन्हीं के लिए, इन्हीं बच्चों के लिए तो मैंने कोर्स किया है, इन्हीं बच्चों के लिए मैंने इतनी मेहनत की है और इन्हीं बच्चों के लिए मैं स्कूल में आया हूँ, तो जब इनके लिए आया हूँ तो मुझे अपना बेस्ट बच्चों के लिए करना है।
मैं बच्चों के लिए यहाँ पे आया हूँ तो मेरा जो लाइफ का जो ऑब्जेक्टिव है इन बच्चों को और बेहतर बनाना है, इनको एक अच्छी education देनी है, इनको आगे बढ़ाना है। तो एक चीज Teacher को सोचनी चाहिए, जो बहुत ही मतलब कह सकते हैं कि बुबेर का जो आइडिया है बहुत ही अच्छा है, ठीक है, कि एक Teacher बच्चों के लिए आए तो उसको बच्चों के लिए जी जान से काम करना चाहिए। बुबेर के संवाद दर्शन में शिक्षा का सार शिक्षक शिक्षार्थी संबंध पर केंद्रित है। The essence of teaching in Buber's dialogue philosophy is centred on the teacher learner relationship. तो यहाँ पे जो बुबेर की जो ये Dialogue philosophy है, इसमें इसका जो सेंटर्ड क्या है, Teacher और Student की रिलेशनशिप है, Teacher और Student का संबंध है, जो और बेहतर कब हो सकता है कि जब Teacher और Student में ज्यादा से ज्यादा संवाद हो, ठीक है। Buber emphasized the relationship between teacher and learner as a necessity of the educational process कि बुबेर ने शैक्षिक प्रक्रिया की आवश्यकता के रूप में शिक्षक और विद्यार्थी के संबंध पर जोर दिया, ठीक है, क्योंकि एक Teacher और Student का रिलेशनशिप अच्छा कब होगा, जब उनमें ज्यादा से ज्यादा Dialogue होगा, ज्यादा से ज्यादा बातचीत होगी। विद्यार्थी जो Student है अपनी बातों को Teacher को बताएगा, अपनी प्रॉब्लम्स को बताएगा। तो इसके लिए Teacher को भी चाहिए कि एक ऐसा एनवायरनमेंट बच्चों को दे कि ताकि बच्चा अपनी बातों को कह सके, बता सके। जितना ज़्यादा संवाद होगा उतनी प्रॉब्लम्स का पता चलेगा और उतने ही अच्छे से उन प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। इसलिए जो Dialogue Teacher और Student के बीच में इसलिए इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण है। Education can be given a live form only through the uh, dialogical relationship between the teacher and the student कि शिक्षक और विद्यार्थी के बीच में संवादात्मक संबंध द्वारा ही शिक्षा को एक जीवंत रूप दिया जा सकता है, ठीक है। अगर हमें लर्निंग को एक्टिव बनाना है, एक जीवंत रूप देना है, तो उसके लिए संवाद बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। अगर सिर्फ Teacher बोलता रहे, ठीक है, और Student चुपचाप रहे क्लास में, उसको कुछ बोलने का मौका ना मिले, तो फिर हम ऐसी जो लर्निंग है इसको हम एक जीवंत नहीं कह सकते, ठीक है, इसको एक लिव फॉर्म में हम नहीं कह सकते। तो लिव कब होगा, जीवंत कब होगा, जब एक क्लास में बच्चे और Teacher के बीच में जितना ज्यादा Dialogue होगा। So only through real dialogue in education the potential of the student can be recognized and their talent can be developed. कि शिक्षा में वास्तविक संवाद के माध्यम से ही विद्यार्थियों की जो क्षमता है, उनकी जो कैपेबिलिटीज है, उसको पहचाना जा सकता है और उनकी प्रतिभा का, टैलेंट का विकास किया जा सकता है। इसलिए Teacher को चाहिए कि अपनी क्लास बिल्कुल मायूस ना बनाए, बल्कि बच्चों को अपॉर्चुनिटी दे, बच्चों से ज़्यादा से ज़्यादा अपनी बात को बच्चे बोले। इसलिए Teacher भी बच्चों से बात करे। तो एक क्लास में जितना संवाद होगा, एक Teacher Student के बीच में जितनी बातचीत होगी, उतना ही बच्चों के लिए बेहतर है, उतना Teacher के लिए बेहतर है, उतना education के लिए बेहतर है।
अब हम बात करते हैं रोल ऑफ टीचर कि शिक्षक की भूमिका के बारे में क्या कहा बुबेर ने। तो सबसे पहले बुबेर ने किसका एग्जाम्पल दिया? जैसे मैंने आपको बताया कि स्टार्टिंग में जो हसीदवाद है, हजीदिज्म है, उससे बहुत ज़्यादा जो बुबेर थे बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। So Buber compared the image of a teacher to the image of the Zadig. ठीक है, जैदिक कौन थे? जैदिक जो हजीदिक जो ट्रेडिशन है इसके एक महान लीडर थे, ठीक है, महान धार्मिक नेता थे। तो टीचर्स को कंपेयर इन्होंने किससे किया? जैदिक से किया। ठीक है, अब जैदिक में ऐसी क्या क्वालिटीज थी कि जिसको जिसको इसलिए जो बुबेर ने जैदिक से टीचर को कंपेयर किया। तो इसकी भी बात बुबेर कहते हैं कि the Zadig is the historical embodiment of all the qualities Buber's valued most highly in the teacher, कि जैदिक उन सभी गुणों का ऐतिहासिक अवतार है जिन्हें बुबेर एक शिक्षक में देखना चाहता है। ठीक है, his life is an example of truth, honesty, his concern for his followers and his wholehearted dialogue with them, कि उनका जीवन सत्य, ईमानदारी, उनके अनुयायियों के लिए उनकी चिंता, ठीक है, और उनके साथ पूरे दिल से संवाद का उदाहरण है। तो देखिए इससे हमें समझ में आ रहा है कि जिस तरह से जैदिक की लाइफ जो थी वो उसमें क्या था, उसमें ट्रूथ थी, ऑनेस्टी थी, और जो उनके फॉलोअर्स थे उनके लिए उनके दिल में चिंता थी, उनके साथ एक अच्छा संवाद था। तो इसलिए एक टीचर की लाइफ में भी ऐसा होना चाहिए कि टीचर जो एक अ, मतलब अ, सत, उसमें सत्यता होनी चाहिए, ऑनेस्टी होनी चाहिए, ईमानदारी होनी चाहिए, ट्रूथफुलनेस होनी चाहिए। ठीक है, तो इस सारी चीज और साथ के साथ टीचर में जो टीचर के जो स्टूडेंट हैं, ठीक है, उनके लिए टीचर के दिल में चिंता होनी चाहिए उनके फ्यूचर को लेकर, उनकी लर्निंग को लेकर, और साथ में टीचर का पूरे दिल से अपने बच्चों के साथ संवाद होना चाहिए। तो इसलिए हम देखते हैं कि जो जैदिक था, ठीक है, एक जैदिक में बुबेर ने एक अच्छे शिक्षक की छवि देखी, गुण देखा, और उन्होंने कहा कि एक टीचर में जैदिक जैसा जो टीचर हो तो जैदिक जैसा टीचर होना चाहिए। Taking inspiration from Zadig's life, he talked about the following qualities in a teacher, कि जैदिक के जीवन से प्रेरणा लेते हुए उन्होंने शिक्षक में कौन-कौन से गुण बताए कि ट्रस्ट, विश्वास। एक टीचर और स्टूडेंट में जितना ज़्यादा ट्रस्ट होगा उतना ही जो स्टूडेंट है अपनी बात टीचर को बता सकता है, उतना ही एक अच्छा Dialogue हो सकता है। तो टीचर ऐसा हो जिसपे बच्चे ट्रस्ट कर सकें, विश्वास कर सकें। ट्रूथफुलनेस ऑफ द टीचर, शिक्षक की सत्यनिष्ठा, कि टीचर को आ, क्या होना चाहिए, आ, मतलब ट्रूथफुल होना चाहिए, कि आ, शिक्षक ऐसा हो जो सत्य का पालन करे, सत्य बोले, झूठ ना बोले। ठीक है, तो अगर टीचर सत्य के राह पे चलेगा, सत्य के मार्ग पे चलेगा, तो बच्चा भी उसको फॉलो करेगा, बच्चे के लिए वो आइडियल बनेगा। तो ट्रूथफुलनेस ऑफ द टीचर, शिक्षक की में सत्यनिष्ठा होनी चाहिए।
इलस्ट्रेशन, दृष्टांत, Teacher एक ऐसा हो जो अ, अपनी लाइफ से रिलेटेड एग्जाम्पल दे बच्चों को, ठीक है, और अच्छे एग्जाम्पल्स के थ्रू बच्चों को समझा सके। क्योंकि education में क्या है कि कंसेप्ट क्लियर करने के लिए जितने अच्छे एग्जाम्पल्स बच्चों के सामने हो, बच्चा उतना ही अच्छे से सीख सकता है। तो एक Teacher क्या होना चाहिए कि जो एक और देखते हैं कि टीचिंग में बच्चों को अच्छे एग्जाम्पल दे अपनी टीचिंग में, और साथ के साथ खुद भी बच्चों के लिए एक एग्जाम्पल बने। तो यहाँ पे दो तरह के एग्जाम्पल हम इलस्ट्रेशन हम समझ सकते हैं कि Teacher भी बच्चों के लिए, Teacher की पर्सनैलिटी ऐसी हो जो बच्चों के लिए कोई एग्जाम्पल हो, चाहे उसकी ट्रुथफुलनेस हो, चाहे उसकी ऑनेस्टी हो, चाहे उसका ईमानदारी हो, चाहे उसकी बिहेवियर हो। तो Teacher बच्चों के लिए एक दृष्टांत होना चाहिए, एक इलस्ट्रेशन होना चाहिए, ठीक है। और साथ के साथ टीचिंग में भी एक Teacher जितने अच्छे एग्जाम्पल देगा, लाइफ से रिलेटेड एग्जाम्पल देगा, बच्चा उतनी ही चीज़ों को अच्छे से समझेगा। A remedial concern for all for the well-being of the student, कि विद्यार्थी के भलाई के लिए एक उपचारात्मक चिंता। जिस तरह से हम देखते हैं जैदिक अपने फॉलोअर्स के लिए जैदिक के मन में हमेशा चिंता रहती थी, उसी तरह से अब बच्चों के फ्यूचर के लेकर, बच्चों की लर्निंग को लेकर, बच्चों की वेलफेयर के लिए Teacher के मन में हमेशा वो कंसर्न होना चाहिए और चिंता होनी चाहिए कि किस तरह से हम बच्चों की प्रॉब्लम को सॉल्व करके उनको आगे बढ़ा सकते हैं। आइडेंटिफाइंग Student एबिलिटी टैलेंट, के Teacher ऐसा हो जिसे बच्चों की जो टैलेंट है, उसकी जो क्षमताएं हैं, उसके बारे में पता हो, उसको पहचान सके, तभी तो बच्चों को एक सही ट्रैक पे बच्चों को गाइड कर सकते हैं, बच्चों को आगे बढ़ा सकते हैं। So the teacher should help the student in his development by not interfering in his interest, कि शिक्षक को विद्यार्थी की रुचि में हस्तक्षेप ना करके बल्कि उसके विकास में उसकी सहायता करनी चाहिए, ठीक है। कोई बच्चा ड्राइंग में अच्छा है तो उसको ये नहीं कि तुम ड्राइंग मत करो, तुम तुम मैथ्स अच्छा करो, ये करो वो करो, नहीं, इस तरह से नहीं। अगर कोई ड्राइंग में अच्छा है तो उसको उस टैलेंट, Teacher का काम है उस, उस टैलेंट में उसको प्रमोट करना है। कोई स्पोर्ट्स में अच्छा है तो Teacher का काम क्या है कि उसको उस प्रोफेशन में, उस एरिया में प्रमोट करना है, ना कि उसको जोर जबरदस्ती से दूसरी चीजें करने के लिए उसको फोर्स करना। मान लो कोई Teacher स्पोर्ट्स में अच्छा है तो उसको कहो कि नहीं तुम डांस करो। कोई Teacher कोई Student अगर हम देखते हैं कि उसकी वो मैथ्स में अच्छा है, ठीक है, तो नहीं तुम दूसरे लैंग्वेज पे, दूसरे सब्जेक्ट पे ज़्यादा फोकस करो, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ऐसा नहीं। Teacher का जो इंटरेस्ट, Student का जो इंटरेस्ट है, जिस एरिया में जाना चाहता है, तो Teacher उसके इंटरेस्ट में इंटरफेयर ना करके बल्कि उसको प्रमोट करे, उसके डेवलपमेंट में उसकी हेल्प करे। Okay, so what we have learn from Buber, कि बुबेर से हमने क्या सीखा। सो बुबेर से हमने ये सीखा कि the teacher should be truthful because he teaches truth, कि Teacher को सच्चा होना चाहिए क्योंकि वो सच्चाई सिखाता है, उसे ईमानदार होना चाहिए क्योंकि वो ईमानदारी सिखाता है, वह सबके लिए एक समान होना चाहिए क्योंकि वो न्याय जस्टिस सिखाता है, और उसके दिल में सबके लिए प्रेम होना चाहिए क्योंकि वो प्रेम सिखाता है। तो जैदिक से एग्जाम्पल लेते हुए उन्होंने कहा कि एक Teacher जो होना चाहिए वो जैदिक की तरह होना चाहिए, ठीक है।
तो इसलिए Teacher और Student के बीच में एक Dialogue होना चाहिए, अच्छा Dialogue होना चाहिए, ताकि Student Teacher पे ट्रस्ट कर सके। ठीक है, इसके लिए टीचर्स को भी उस तरह का एग्जाम्पल खुद बन के दिखाना पड़ेगा। तो एक Teacher के दिल में बच्चों के लिए जितना प्रेम होगा, वो जितना ईमानदार होगा, जितना सच्चा होगा, तो बच्चे भी उसको पसंद करेंगे और एक अच्छा रिलेशनशिप Teacher और Student के बीच में डेवलप हो सकता है, बन सकता है। तो आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।